देखिए ट्वेंटी थ्री नंबर में भी यहाँ इसी तरह का क्वेश्चन है। Two by x plus three by y equal to thirteen put करके ही बना सकते हैं और ऐसे भी बना सकते हैं। Five by x minus four by y equal to में माइनस का टू, ये आपका इक्वेशन सेकंड है। हम लोग ये इक्वेशन फ़र्स्ट और ये इक्वेशन सेकंड देखिए, आप एक काम करो, इसमें मल्टीप्लाई कर दो अब की बार फाइव से और इसमें टू से, ताकि एक्स का एक्स वाले टर्म को हम लोग यहाँ सेम कर सकते हैं। तो, तो लिखते हैं यहाँ पे मल्टीप्लाई बाई मल्टीप्लाई बाई यहाँ पे लिख देते हैं five in equation first and multiply by multiply by two in equation second. क्या हो जाएगा यहाँ पर? टेन बाई एक्स प्लस का fifteen by y equal to में सिक्सटी फाइव। यहाँ से टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन बाई एक्स माइनस का eight by y equal to में माइनस का फोर। चलिए यहाँ पे साइन चेंज करते हैं, माइनस प्लस प्लस, ये कट जाएगा यहाँ पे। चलिए इन दोनों को प्लस करेंगे, दोनों प्लस में ही ना है, ये माइनस हट गया यहाँ प्लस में आ गया, तो आ जाएगा यहाँ पर कितना, तो यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी थ्री बाई वाई, और इन दोनों को ऐड करेंगे तो सिक्सटी नाइन हो जाएगा। तो यहाँ से sixty nine y equal to में ट्वेंटी थ्री, ये जाएगा डिवाइड में, तो वाई का वैल्यू वन बाई थ्री हो जाएगा। अब लिखते हैं putting the putting the value of value of y in equation first. Equation first देखिए क्या है, two by x plus three by y equal to में thirteen, two by x plus में three by y equal to में थर्टीन, यही ना है जी आपका। चलिए अब यहाँ पे हम लोग पुट करते हैं, तो टू बाई एक्स प्लस में थ्री बाई वाई के value one by three equal to में थर्टीन, ये पलट जाएगा तो two by x equal to में यहाँ हो जाएगा नाइन इक्वल टू में थर्टीन, ये जाकर उधर सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हो जाएगा two by x equal to में फोर, यानी four x equal to two, इसका मतलब एक्स इक्वल टू में टू बाई फोर कट के यहाँ पर आ जाएगा one by two. Therefore x का वैल्यू वन बाई टू और वाई का वैल्यू हो गया वन बाई थ्री। समझ गया, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं।